जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम सीखेंगे किसी भी नंबर को यदि फाइव से डिविजिबल करना है तो उसके लिए कौन सा रूल होना चाहिए। तो इसके लिए रूल नंबर वन है कि आप संख्या के राइट साइड से देखिए, यदि वहाँ पर ज़ीरो है, जैसे कि मैंने नंबर लिया है सौ, अब देखिए राइट साइड से इसमें ज़ीरो है, इसका मतलब ये पाँच से डिविजिबल है और मैंने पाँच से सौ को भाग भी करके दिखाया। देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए छब्बीस हज़ार मैंने लिया है, इसमें राइट साइड से देखिए आप ज़ीरो है, इसका मतलब ये नंबर पाँच से डिविजिबल है और मैंने आपको भाग करके भी दिखाया है। नेक्स्ट जो है इसके लिए रूल वो है कि संख्या के राइट साइड पे यदि पाँच है, ओके, यदि संख्या के राइट साइड पे पाँच है, इसका मतलब वो नंबर पाँच से डिविजिबल है। ये देखिए मैंने नंबर लिया है एक सौ पच्चीस और मैंने इसको पाँच से भाग भी करके दिखाया है, तो हमारा आंसर आ रहा है पच्चीस। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए मैंने लिया है बहत्तर हज़ार नौ सौ पचासी। अब आप इस नंबर में राइट साइड से देखिए पाँच है, इसका मतलब ये पाँच से डिविजिबल है और ये देखिए मैंने इसको भाग भी करके दिखाया है। आप देख सकते हैं कि बहत्तर हज़ार नौ सौ पचासी पाँच से डिविजिबल है क्योंकि राइट साइड में संख्या के पाँच है। ओके, तो यदि संख्या के राइट साइड पर ज़ीरो या पाँच होगा तो संख्या पाँच से डिविजिबल है। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।